आज मैं आपको हलकी फुलकी भूख में खाई जाने बाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी और चटकारेदार रेस्पी बनाना बताती हूं कैसे बनाई जाती है इसे हम पापड के साथ बनाएंगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है जट से बनके तयार हो जाती है और आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगी आप इसे पापड की चाट या पापड चूरी भी बहुत सकते हैं पापड की चाट बनाने के लिए यह हमने मुंकी दाल के 5-6 पापड लिये हैं चलिए रेस्पी बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले हम गैस पे कर सकते हैं अब यह पापड भून गया है बस हमें इसी तरीके से सभी पापड़ों को बूलना है यह हमने सभी पापड़ों को बूल लिया है चलिए पापड की चाट बना लेते हैं इसके लिए हमने यह बॉल लिया है अब हम पापड को छोटे छोटे पीस में तोड़ेंग हमें पापणों की जैदे चूरा नहीं करने है, बस हमें इसी तरीके छोटे पीस में तोड likenे हम सभी पापड़ों को इसी तरीके से तोड़ लेंगे यह हमने सभी पापड़ों को तोड़ लिया है अब हम इसके अंदर दो बड़े चम्मच प्यास जालेंगे जिसे हमने चोटे-चोटे पीस में काट लिया है दो बड़े चम्मच टमाटर आलू इसे भी डाल देते बेजी टेबिल आपको जो भी पसंद है वो डाल सकते आप चाहिए इसके अंदर खीरा वगरा भी डाल सकते हैं दो हरी मिर्च मिर्च तो चीर आपको नोसा लूटा जादर क्रसकते हैं क्योंकि ये चटवच और चेचटपटी है सब्सक्रीलकर गठाने के लिए हमने दो मिर्च का इस्तेमाल किया हैw इसके लिए हमने आदी टीस्पून भुनावला जीरा लिया है जिसे हमने पीस लिया है वो डाल देते बन फोर टीस्पून काला नमक काला नमक से टेस्ट अच्छा आएगा बन फोर टीस्पून सफेद नमक ये वही वाला नमक है जिसे हम खाने में इस्तेमाल करते नमक आपपे टेस्पून साथ थोड़ सा कमिया जादा भी कर सकते हैं आदी टीस्पून लाल मिर्च मिर्च आपपे टेस्पून सा थोड़ सी कमिया जादा भी कर सकते हैं ये कश्मीरी लाल मिर्च हैं ये तीखी नहीं होती है अब इस चाट को और भी चेट पटा बनाने के लिए अब हम इसके अंदर एक टी स्पून चाट मसाला डालेंगे यह हमने एक नीवु का रस लिया है वो भी डाल देते थोड़े से नमकीन सेव इससे चाट खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी अब हम सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह चाट खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है बहुत जल्दी भी बनके तयार हो जाती है आप मुझे जल्दी जल्दी कमेंट्स करके यह भी बताए कि आपने यह चाट खाईए कि नहीं खाईए और खाईए तो कब खाईए देखिए इस चाट देखने में कित्ती सुन्दल लग लिए है यह खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है आप इसको एक बाद जरूर ट्राई किज़ेगा आपको भी यह चाट बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अब यह चाट बनके तयार हो गई है अब हम इस चाट को सब्पल लेते हैं देखिए कित्ती बढ़िया चाट बनके तयार हुए है इस चाट को बनाते समय हमें एक बाद का ध्यार डटना है आपको जब भी चाट खाने है उसी टेम चाट को बनाना है आप देख पारे कितनी बढ़ी चटपटी चटकाली दा चाट बनके तयार हुई है आप भी इस चाट को बनाएए फिर मुझे कमेंट्स करके बताएए कि आपको ये चाट कैसी लगी मुझे उगमीद है कि आपको ये चाट बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अब हम चाट की गानिशिंग कर देते इसके लिए अब हम इसके ऊपर थोड़े से प्यास डाल देते थोड़े से टमाटर आलू थोड़े सा हरा धनिया थोड़े से नमकीन सेव अब ये चाट पनके तयार हो गई है आप देख पारें देखने में ये चाट किती सुन्दर लग रही है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और आ रहा है ना देखते ही मुझे पानी मुझे तो ये चाट बहुत ही ज़्यादा पसंद है आपको य अगर आपको ये चटपटी और टेस्टी पापड की चार्ट थोड़ी भी पसंद आती है तो रेस्पी को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए सस्क्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकना से आप प्रैस करना ना भूलिए जिसे की मेरी आने वाली वीडियो का न